I am bringing organic chemistry और वो भी कौन से चैप्टर से? GOC the most basic and fundamental chapter of entire organic chemistry जहाँ पे हम लोग दो दिन के अंदर दो चैलेंजेस लेंगे और कंप्लीट करेंगे अपनी GOC ना कि सिर्फ़ आपको ट्रेन करेंगे अपने आने वाले एग्ज़ाम्स और आने वाले क्वेश्चंस के लिए। क्या आप लोगों ने अपनी organic chemistry की तैयारी शुरू कर दी है? और अगर नहीं तो इससे बेहतरीन मौका कभी नहीं मिलेगा दोस्तों। Because I am bringing organic chemistry और वो भी कौन से चैप्टर से? GOC the most basic and fundamental chapter of entire organic chemistry कब लेके आ रहा हूँ? दोस्तों, इसी सैटरडे और संडे को आप सभी के सामने हम लोग इवनिंग में सिक्स ओ क्लॉक से बियॉन्ड सेशन ऑर्गेनाइज करेंगे, जहाँ पे हम लोग दो दिन के अंदर दो चैलेंजेस लेंगे और कंप्लीट करेंगे अपनी GOC which is general organic chemistry जो ग्यारहवीं क्लास का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है फ़र्स्ट चैप्टर organic chemistry के पॉइंट ऑफ़ व्यू से, जिसका नाम है organic chemistry some basic principles and technique सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि इसका कंट्रीब्यूशन क्या है और कितनी इंपॉर्टेंट है organic chemistry दोस्तों organic chemistry बाकी तीनों सब्जेक्ट की अगर अपन बात करें, जैसे कि physical chemistry inorganic chemistry organic chemistry इसमें से काफ़ी कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर अदा करती है। इसका 32 से लेकर 36 परसेंट हर बार कंट्रीब्यूशन रहा है। पिछले पाँच साल के JEE Main एंड Advanced के अगर आप उठा के देखते हैं फंडा। अब सवाल यह आता है कि भैया GOC की इतनी इंपॉर्टेंस है क्यों? तो दोस्तों, आपको सबको बता दूँ कि जिस तरह से इंग्लिश की ग्रामर पढ़ने से पहले हमें अल्फ़ाबेट जानने ज़रूरी है। जिस तरह से मैथमेटिक्स के बड़े बड़े सवाल लगाने से पहले सबसे पहले डिजिट्स के बारे में जानना ज़रूरी है, नंबर्स के बारे में जानना ज़रूरी है, उसी तरह से organic chemistry का भी जो सबसे फंडामेंटल चैप्टर होता है या सबसे बेसिक टर्म जिनको हम लोग यूज़ करते हैं वो होता है GOC. कोई भी सवाल इनकम्प्लीट है GOC के बिना अगर वो organic chemistry का सवाल है तो। हर एक चैप्टर में सबसे इंपॉर्टेंट क्या कहलाता है? GOC. क्योंकि जनरल organic chemistry बेसिकली कुछ ऐसे फंडा आपको देती है जो ना कि सिर्फ़ आपको ट्रेन करेंगे अपने आने वाले एग्ज़ाम्स और आने वाले क्वेश्चंस के लिए, ऑल्सो एक बेसिक तैयार करते हैं, एक फ्लो तैयार करते हैं जिसको यूज़ करके आप हर एक चैप्टर के अंदर एस कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पे मैं कुछ चैप्टर्स के नेम लेके आया हूँ जिनमें पिछले पाँच सालों में काफ़ी अच्छे अच्छे सवाल पूछे गए हैं और ये वो सवाल है, ये मेंस का बेसिकली डेटा है सारा दो हज़ार उन्नीस से तेईस तक का डेटा है। दोस्तों, ये बताना चाह रहा है कि हर एक चैप्टर के अंदर कितने फ्रीक्वेंटली सवाल पूछे गए हैं। अगर आप GOC के अकेले की बात करेंगे तो देखो यहाँ पे नंबर भले ही three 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 two two दिखाई दे रहा होगा, भले ही और चैप्टर से अगर आप कंपेयर करेंगे, जैसे कि अगर मैं बात करूँ यहाँ पे यहाँ पे कंटेनिंग ऑक्सीजन के अंदर आपके पास में आ जाते हैं अल्डिहाइड कीटोन कार्बोक्सिलिक एसिड। इस चैप्टर से भले यहाँ पे कम क्वेश्चन दिखाई दे रहे होंगे, लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि हर एक चैप्टर का सबसे बेसिक तो GOC होता है। अगर GOC नहीं पता तो आप कोई भी क्वेश्चन ऑर्गेनिक का नहीं कर सकते हो। तो दोस्तों, GOC कैसे हेल्प करता है, मैं आपकी कुछ चीजों में हेल्प करवाता हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि कोई भी चैप्टर अपना फ्लो कैसे पकड़ता है। GOC के बाद में आप पढ़ेंगे hydrocarbon, alkyl halide, aryl halide, alcohol, phenol, ether, aldehyde, ketone, carboxylic acid, या फिर उसके बाद में अमीन्स। हर एक चैप्टर में आप ये कॉमन सीक्वेंस पाएँगे। सबसे पहले हम लोग इंट्रोडक्शन पढ़ते हैं, उनके पीरियोडिक, अच्छा उनके हम लोग उनके नेमिंग जानते हैं, आईयूपीएसी नेमिंग। नेमिंग के बाद में हम लोग पहुँचते हैं उनकी प्रिपरेशंस के ऊपर, then physical and chemical properties पढ़ते हैं और चैप्टर हो जाता है खत्म।
तो दोस्तों हर एक चैप्टर में यही सीक्वेंस होती है। तो हमें बेसिकली क्या जानना जरूरी है, हमारे पास में किस तरह के ट्रेनिंग सवाल आते हैं, हमें GOC कैसे हेल्प करने वाला है। GOC हमें सिखाता है दोस्तों मैकेनिज्म से बेस्ड क्वेश्चंस के ऊपर, कौन से टाइप की रिएक्शन है, कौन अटैकिंग रिएजेंट था, क्या प्रोडक्ट बनेगा, कौन सा माइनर प्रोडक्ट है, कौन सा मेजर प्रोडक्ट है, ये जानने में हमें हेल्प करेगा। साथ ही में किसी भी तरह के कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, कॉन्सेप्ट सच एज जैसे resonance, inductive effect, electronic effect, hybridisation, representation, बहुत सारी चीजों के सवाल बनते हैं। देन क्वेश्चन आते हैं नेमिंग रिएक्शंस के ऊपर, रिसेंटली बहुत सवाल पूछे गए थे, aldol condensation, Cannizzaro reaction, Williamson ether, uh, synthesis, काफी सवाल बनते हैं इन सवालों से, इन रिएक्शंस के ऊपर। स्टीरियो केमिस्ट्री जो आपको सीखने को मिलेगी, स्पेशली जब हम लोग क्या पढ़ेंगे, आइसोमेरिज्म का पार्ट पढ़ेंगे, स्टीरियो आइसोमेरिज्म का पार्ट पढ़ेंगे। और फिर आती है भैया एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन। दोस्तों पूरे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का सबसे मूलभूत चीज बता रहा हूं, ध्यान से सुन लीजिए इस बात को कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के जितने भी सवाल आते हैं, कोई भी सवाल हाईली इंडिपेंडेंट नहीं होता, इनफैक्ट सारी चीजों के ऊपर डिपेंडेंट होता है। मतलब आप ये मान लीजिए कि कोई भी सवाल एक टॉपिक पे बेस्ड नहीं होगा, मल्टीपल टॉपिक से क्लब किया जाता है, और इसीलिए जरूरी हो जाता है कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करना। और वो कौन क्लियर करेगा? One and only general organic chemistry, जिसका फ्लो मैंने यहां पे दिया हुआ है। ये रोड मैप है हमारा, ये हमारे दो दिन का चैलेंज है। Are you able to accept this challenge? Comment करके बताओ, देखते हैं कितने लोग आप में से इस चैलेंज को लेने के लिए सक्षम हैं। तो दोस्तों इस चैलेंज को लीजिए, मेरे साथ में कंप्लीट करो अपनी GOC की जर्नी को, जो कि होने वाली है इसी वीकेंड पे, सैटरडे एंड संडे को इवनिंग में 6 बजे से ऑनवर्ड्स हम लोग फिनिश करेंगे कंप्लीट GOC को दो सेगमेंट के अंदर, चैलेंजिंग डे 1 और चैलेंजिंग डे 2। देखते हैं आप में से कितने लोग इसे चैलेंज को एक्सेप्ट कर पाते हैं। दोस्तों हमें स्ट्रक्चर पढ़ने होंगे, किस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है, कैसे उनको क्लासिफाई किया गया है, कौन से उनमें से एरोमेटिक होते हैं, कौन नॉन एरोमेटिक होते हैं, कौन से एंटी एरोमेटिक होते हैं, किस तरह की ट्रिवियल नेमिंग और आईपीएसी नेमिंग होती है, क्या इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स होते हैं, resonance, mesomeric effect, then inductive effect, then hyper conjugation क्या होते हैं, एंड देन कौन कौन से फंडामेंटल इन्वॉल्व होते हैं रिएक्शन मैकेनिज्म के अंदर। तो मैकेनिज्म सीखना बहुत जरूरी है और आई होप कि आप सारे लोग अटेंड करेंगे इस लेक्चर को। दोस्तों अगर आप Unacademy का सबसे बेहतरीन ऑफर एक्सेप्ट करना चाहते हैं, which is Unacademy Pro, जो कि सिर्फ आपको, अ, ऑनलाइन एजुकेशन ही नहीं देगा, अपार्ट फ्रॉम दैट आप किसी भी ऑफलाइन सेंटर पे, नियरेस्ट ऑफलाइन सेंटर पे जाइए और अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। साथ ही में हर एक टेस्ट आप अपने ऑफलाइन सेंटर में जाके दे सकते हैं और बाकी सारे बच्चों के मुकाबले में अपनी प्रोग्रेस भी ऑब्जर्व कर सकते हैं। सो, इस चीज के लिए दोस्तों इनरोल करने के लिए आज ही इनरोल कर लीजिए और यूज कीजिए code C S A sir, which is the most trending code of Unacademy these days. इसी तरह से दोस्तों हमारा एक और बैच आ रहा है जो कि नाइन ट्रिपल नाइन में अवेलेबल है।
वैसे 24 जुलाई को शुरू होने वाला है और आप इन सभी दिग्गजों से पढ़ सकते हैं, लेकिन यूज कीजिए मेरा कोड सी एस ए सर। और इन दिग्गजों के अलावा भी अगर दोस्तों आप मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो I am available exclusively only on Unacademy. Just go there, मुझे आप फॉलो कीजिए। Every time I be creating my session, वो आपको विजिबल होगा, आप मेरी कोई भी लाइव लेक्चर को अटेंड कर सकते हैं। ये फैसिलिटीज आपको मिलती हैं प्लस सब्सक्रिप्शन के ऊपर, ये आपको मिलती है कहां पर, प्लस सब्सक्रिप्शन के ऊपर। दोस्तों we also are bringing a test series जो कि ईयरली बेसिस पे आपको टोटल 29 टेस्ट करवाएगी। JEE Main के लिए ये टेस्ट सीरीज है, ये भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक दिया हुआ है, इनरोल कर लीजिए आज ही। और all the very best for your JEE journey.